हेलो my dear friend, मैं दीक्षा चौधरी, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Sankalp Hamara में। आज की इस वीडियो में हम Blood Group के बारे में जानने वाले हैं। इससे पहले की वीडियो में हमने ब्लड क्लॉटिंग के बारे में जाना, तो आज हम किसके बारे में जानने वाले हैं? Blood Group के बारे में। तो हमारी हेडिंग है Blood Group. Blood Group में सबसे पहले जो क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है कि Blood Group की खोज किसने करी, क्योंकि ज़्यादातर हम पीछे देख के आ, देख कर आए हैं कि मान लीजिए मान लीजिए हार्ट के किसी का अध्ययन किया है, हार्ट हार्ट के बारे में, तो उसकी खोज सबसे पहले किसने करी, और जैसे कि कोशिका की खोज सबसे पहले किसने करी। उसी प्रकार हालाँकि Blood Group है तो हम Blood Group हमारे शरीर में पहले से ही उपस्थित है, लेकिन सबसे पहले इसे किसने खोजा ये भी हमारे जानने की योग्य बातें हैं जो पेपर में महत्वपूर्ण हैं। तो Blood Group की खोज सबसे पहले किसने करी? लैंडस्टीनर ने। तो सबसे पहले लिखेंगे इसके खोजकर्ता, फर्स्ट होंगे इसके खोजकर्ता। तो Blood Group की खोज किसने करी? लैंडस्टीनर ने। लैंडस्टीनर लैंडस्टीनर ने ही सबसे पहले Blood Group की खोज करी। उसके बाद हम जानने वाले हैं Blood Group कितने प्रकार के होते हैं। इससे पहले हम एक चार्ट हमने पहले पढ़ा था, किसमें? ब्लड क्लॉटिंग में, आई थिंक उससे पहले ब्लड के बारे में हमने जब जाना तो एक चार्ट पढ़ा था। उस चार्ट के माध्यम से हम Blood Group के बारे में समझेंगे। तो वो चार्ट हम दोबारा से बनाएँगे। तो इस चार्ट में Blood Group में सबसे पहले ब्लड किसमें, ब्लड जो था वो हमारा दो भागों में बटा था। एक था हमारा प्लाज्मा, फर्स्ट हमारा क्या था? प्लाज्मा, एंड जो सेकंड था, सेकंड था हमारा कार्पल्स, रुधिराणु, सी ओ आर, कार्पल्स या रुधिराणु, कार्पल्स या रुधिराणु। अब ये कार्पल्स भी तीन भागों में बटे थे। वो तीन भाग कौन से थे? सबसे पहला भाग था उसमें RBC, red blood cells, and second जो था वो था WBC, white blood cells, WBC, और थर्ड जो था, थर्ड था हमारा प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स। अब हमारा इस चार्ट में जो काम पड़ेगा वो केवल दो में पड़ेगा। Blood Group दो से निर्धारित होगा, एक होगा हमारा आरबी से एंड सेकंड हमारा प्लाज्मा से। Blood Group में दो बातें महत्वपूर्ण जो काम आएंगी वो है आरबीसी और सेकंड है हमारा plasma. RBC red blood cells, red blood cells में क्या होगा? रेड ब्लड सेल्स में एक प्रोटीन पाई जाती है जिसको बोलते हैं ग्लाइकोप्रोटीन। क्या बोलते हैं? ग्लाइकोप्रोटीन। वो हम यहां लिख देते हैं ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइको ग्लाइकोप्रोटीन। आरबीसी में ग्लाई आरबीसी में उपस्थित ग्लाइकोप्रोटीन के कारण ही हमारे शरीर में रक्त में विभिन्नता पाई जाती है, Blood Group में विभिन्नता पाई जाती है। क्योंकि अक्सर हमने सुना है कि बोलते हैं इसका Blood Group ए है, A positive, B positive, A negative, B negative, O. ये जो विभिन्नता है Blood Group की, ए बी सी और O, sorry A B and A B and O, C इसमें नहीं होता है, सॉरी। तो ये जो विभिन्नता के कारण है वो किसकी वजह से पाई जाते हैं? आरबीसी में उपस्थित ग्लाइकोप्रोटीन के कारण ही Blood Group में विभिन्नता पाई जाती है। इसको ही इसको ही लैंड स्टीनर लैंड स्टीनर ने लैंड स्टीनर ने एंटीजन नामक नाम दिया। एंटीजन या ग्रुप, क्या नाम दिया वो हम यहां लिख लेते हैं, एंटीजन या ग्रुप, एंटीजन या ग्रुप। अब हम जानेंगे कि एंटीजन और ग्रुप कितने होते हैं। ये मुख्यतः दो होते हैं। कितने होते हैं? दो। एक होता है ए एंड सेकंड होता है बी। मुख्यतः कितने होते हैं? दो। एक एंटीजन होता है ए एंड दूसरा एंटीजन होता है बी। अब इन एंटीजन के आधार पर ब्लड को चार भागों में बांटा गया है। वो चार भाग कौन से हैं वो अभी हम यहाँ देखते हैं। वो चार भाग हैं हमारे, एक है Blood Group ए, फर्स्ट कौन सा है हमारा Blood Group ए, सेकंड है हमारा Blood Group B, and third है हमारा ए बी एंड फोर्थ है हमारा ओ। फोर्थ क्या है हमारा? ओ। एक बार दोबारा से हम देखते हैं, फिर हम आगे की ओर बढ़ेंगे। सबसे पहले हमने देखा कि Blood Group यानी रक्त समूह को, रक्त समूह की खोज किसने करी? लैंड स्टीनर ने, लैंड स्टीनर ने। उसके बाद हमने पुराना वाले चार्ट को रिवाइज किया। पुराने वाले चार्ट में हमने देखा कि ब्लड को दो भागों में बांटा गया, एक प्लाज्मा में बांटा गया, दूसरा किसमें बांटा गया? कार्पल्स यानी रुधिराणु में। प्लाज्मा कैसा था? तरल पदार्थ था, उसमें पानी की मात्रा ज्यादा थी। जबकि कार्पल्स कैसे थे? ये सॉलिड थे। तो सॉलिड में तीन भागों में बंटते थे ये, पहला आरबीसी, दूसरा डब्ल्यूबीसी, तीसरा प्लेटलेट। लेकिन जो हमारे Blood Group में काम आएगा वो केवल आरबीसी है और दूसरा क्या आएगा? प्लाज्मा है। इसकी मदद से हम Blood Group की पहचान करने वाले हैं। हमने आरबीसी में जाना, आरबीसी में एक प्रोटीन होती है जिसको हम ग्लाइकोप्रोटीन कहते हैं। क्या बोलते हैं? ग्लाइकोप्रोटीन बोलते हैं। अब ये जो ग्लाइकोप्रोटीन है, ग्लाइकोप्रोटीन, अब इसमें इसी को ही, ग्लाइकोप्रोटीन के कारण ही रक्त में क्या पाई जा रही थी? विभिन्नता पाई जा रही थी। Blood Group में क्या पाई जा रही थी? विभिन्नता। इस विभिन्नता को ही, इस आ, इसी को ही लैंड एस्टिनर ने, लैंड एस्टिनर ने क्या बोला? एंटीजन या ग्रुप बोला। अब ये एंटीजन और ग्रुप मानव या किसी के भी ब्लड में कितने होते हैं? दो होते हैं। वो कौन से? ए एंड बी। कौन से कौन से होते हैं? A and B. अब ए एंड बी एंटीजनों के आधार पर ब्लड को चार भागों में बांट दिया गया। वो चार भाग कौन से थे? वो चार भाग थे ये वाले, blood group A, blood group B, blood group A B and blood group O. अभी हम ए पॉजिटिव ए नेगेटिव बाद में समझेंगे, केवल अभी हम समझेंगे A B and A B and O. अभी हमने यहाँ तक समझा, I hope आप लोगों को ये समझ में आया होगा। इसके बाद हम जानेंगे प्लाज्मा। प्लाज्मा में भी एक प्रोटीन पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं एंटीबॉडी। हमने पहले जाना कि एक एंटीबॉडी किसमें पाई जाती है? प्लाज्मा में। और दूसरी एंटीबॉडी कहाँ पाई जाती है? डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड सेल्स में। लेकिन जो बीमारी से लड़ने का मुख्यतः काम करती है वो कौन करती है? प्लाज्मा में उपस्थित एंटीबॉडी। अगर क्वेश्चन हमारे पेपर में आए कि बीमारियों से लड़ने का काम मुख्यतः कौन सी एंटीबॉडी करती है, तो वो प्रोटीन, तो वो एंटीबॉडी प्लाज्मा में पाई जाती है। डब्ल्यूबीसी मुख्यतः आंतरिक जो बीमारी होती है आ, उसमें काम करती है, लेकिन एंटीबॉडी जो बाहरी बीमारी से लड़ने का काम करती है वो कौन सी होती है? प्लाज्मा में उपस्थित एंटीबॉडी होती है। अब जो प्लाज्मा में उपस्थित एंटीबॉडी है वो कैसे हमारे Blood Group में पहचान करने के लिए मदद करती है वो जानने वाले हैं। यहाँ हमने कैपिटल ए बी का यूज किया, लेकिन जो प्लाज्मा में उपस्थित एंटीबॉडी होती है उसके लिए ये एंटीबॉडी भी दो प्रकार की होती है, एक होती है स्मॉल ए, दूसरी होती है स्मॉल बी। अब हम चित्र की सहायता से जानने वाले हैं कि कौन सा Blood Group कैसा होता है। ठीक है, पहले हम इसको रब करते हैं, जब तक आप इसको लिख लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट अभी हम इसको रब करेंगे। नेक्स्ट अब हम चित्र की सहायता से समझेंगे ब्लड ग्रुपों को। तो सबसे पहले हम एंटीबॉडी आरबीसी में Blood Group ए बनाएंगे। ए जो होता है उसकी शेप किस तरह बनेगी, उसकी शेप बनेगी इस तरह से। ओके, एंड बी जो होता है उसकी शेप किस तरह से बनेगी, उसकी शेप बनेगी इस तरह से, कुछ इस तरह से। तो सबसे पहले Blood Group ए की शेप बनाएंगे हम। मान लीजिए ये हमारा क्या है अंदर आरबीसी, और ये Blood Group ए है। तो कैसे पहचानेंगे, जब डॉक्टर किसी का ब्लड लेता है तो वो क्या करता है, ब्लड लेकर एक पतली सी कांच की जो स्लाइड होती है उस पर उस आ, उसको ब्लड को रखता है, फिर then दूसरी स्लाइड से उसको क्या कर देता है, पतला कर देता है, फिर वो उसको माइक्रोस्कोप से देखता है। अब उसे माइक्रोस्कोप से ब्लड में वो क्या देखता है, ये हम लोग यहाँ पर डायग्राम के थ्रू समझने वाले हैं। तो वो जो माइक्रोस्कोप से ब्लड में देखता है वो इस तरह की शेप देखता है, यानी एक इस तरह का गोल रहेगा और उस पर इस तरह की शेप बनी होगी ब्लड में। अगर कुछ इस तरह की शेप है तो वो Blood Group कौन सा होगा, वो Blood Group ए होगा। ये होगा Blood Group भी बोल सकते हैं या एंटीजन ए बोल सकते हैं। तो ये होगा ग्रुप ग्रुप ए। अब ध्यान रखें, एंटीबॉडी जो प्लाज्मा में उपस्थित एंटीबॉडी है, जब Blood Group ए होगा तो इसके अपोजिट एंटीबॉडी होगी। हमने दो प्रकार की एंटीबॉडी देखी थी, ए एंड बी। अभी हम जानेंगे कि इसके अपोजिट कैसे होगी। हमेशा एंटीबॉडी को स्मॉल में लिखें और जो Blood Group है उन्हें कैपिटल में लिखें। अब मान लीजिए आपकी एंटीबॉडी कुछ इस तरह बनेगी, वाई की शेप में एंटीबॉडी होती है, इस तरह आपकी एंटीबॉडी हुई। अब आपका Blood Group ए है तो एंटीबॉडी आपकी बी होगी इस तरह से।
आप थोड़ा गैस करिए कि ऐसा क्यों है, अपोजिट ऐसा क्यों है कि जब Blood Group ए है तो एंटीबॉडी बी है। ये एंटीबॉडी कौन सी है? ये एंटीबॉडी है बी। कौन सी है? एंटीबॉडी बी। क्योंकि अभी हमने जाना ए के लिए इस तरह बनेंगे, बी के लिए इस तरह गोल बनेगा। तो ऐसा क्यों है? जब एंटी ब्लड में मान लीजिए ब्लड में आरबीसीज भी है और क्या है, प्लाज्मा में उपस्थित एंटीबॉडी है, ये दोनों जब साथ में रहेंगे तो ये कहीं जो ये वाला Blood Group है ये इसमें ना फंस जाए, इसी वजह से ऐसी व्यवस्था की गई है रक्त के अंतर्गत कि इसको बी बनाया गया है और इसके जो ये ए है ये इसमें फंसेंगे नहीं। लेकिन मान लीजिए अगर हम इसको एंटीबॉडी ए बना दें, अब ये क्या हो गया, मान लीजिए ये हो गया एंटीबॉडी ए, क्या हो गया ये, ये हो गया एंटीबॉडी ए। और अब इसमें मान लीजिए Blood Group भी ए है, तो क्या होने वाला है, अब ये जो इसका खांचा होगा दूसरे वाले का, ये भी क्या होगा, ए, ये इस पे फंस जाएगा। अगर एक बार को ये फंस जाते हैं तो वहीं पर क्या होगा, इंसान के अंदर ब्लड, ब्लड क्लॉट करना स्टार्ट कर देगा, रक्त का थक्का बनना स्टार्ट हो जाएगा और इंसान की क्या हो सकती है, डेथ हो सकती है। क्योंकि नसों के अंदर अगर ब्लड का थक्का बन जाता है तो डेफिनेटली डेथ होगी, जिस वजह से brain, brain haemorrhage, brain haemorrhage, haemorrhage वगैरह जो ये प्रॉब्लमें होती हैं, ये किसकी वजह से होती हैं, रक्त का थक्का जमने की वजह से। कहीं आपको चोट लग जाती है तो क्या होता है, कभी हमें पता नहीं पड़ती, एक्सीडेंट वगैरह हो जाते हैं तो क्या लग जाती है, सिर में चोट लग जाती है तो पता नहीं पड़ती क्योंकि बाहरी चोट नहीं लगी या फिर कोई कंकड़ वगैरह अंदर फंस कर रह गया, तो अक्सर क्या होता है अंदर ना ब्लड क्लॉट होना स्टार्ट हो जाता है। अब उस ब्लड क्लॉटिंग की वजह से नसों में प्रॉपर रक्त बहता नहीं है, जिसकी वजह से अचानक से ही डेथ हो जाती है, ब्रेन हेमरेज हो जाता है, ब्रेन हेमरेज हो जाता है। तो यही कारण होता है, इसीलिए रक्त के अंतर्गत ऐसी व्यवस्था की गई है, यदि आपका, अ, एंटीजन ए है, Blood Group ए है, आरबीसी में उपस्थित Blood Group क्या है, ए है, तो आपकी एंटीबॉडी उसके विपरीत होगी, बी होगी। और एंटीबॉडी क्या काम करती है, मानव शरीर में बीमारियों से लड़ने का काम करती है। तो हमेशा ध्यान रखें, जब आपसे पूछा जाए पेपर में Blood Group ए है तो एंटीबॉडी कौन सी होगी, एंटीबॉडी बी होगी। अब इसके नेक्स्ट जानते हैं, पहले इसको मिटाते हैं। अब मान लीजिए आपका Blood Group बी है, आपका Blood Group क्या है, बी, कुछ इस तरह का।
आरबीसी, और ये Blood Group क्या है, ग्रुप है ये बी। अब इस Blood Group बी के साथ कौन सा, कौन सी एंटीबॉडी बनेगी, एंटीबॉडी बनेगी हमारी, एंटीबॉडी बनेगी हमारी ए, एंटीबॉडी हमारी होगी, सॉरी स्मॉल में बनाएंगे हम एंटीबॉडी ए। अगर हमारा Blood Group बी है तो एंटीबॉडी कौन सी बनेगी, ए, ताकि ये जो इसके ये हैं खांचे टाइप के, ये क्या है इसमें ना फंसे, इसीलिए ऐसी व्यवस्था की गई कि Blood Group अगर बी है तो एंटीबॉडी कौन सी होगी, ए। अब अगर मान लीजिए Blood Group में हमने सुना है ए बी भी होता है, अब ए और बी दोनों एक साथ कैसे बनेंगे वो हम जानते हैं यहाँ पर। अब ए और बी, यानी इसमें ए बी होगा तो पहले हम लोग ए बनाते हैं, बाद में हम बी बनाएंगे। ए है तो यहाँ पर क्या होगा, अब ये बी, अब ये Blood Group कौन सा हो गया, दोनों आ गए, ये हो गया ग्रुप ए बी। अब ये Blood Group कौन सा हुआ, Blood Group ए बी, क्योंकि इसमें क्या है, ए बी है और बी भी है, लेकिन इसमें एंटीबॉडी कौन सी होगी, ए बी जो Blood Group होगा उसमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं होगी, तो आप यहां लिख सकते हैं नो एंटीबॉडी। क्या लिखेंगे, नो एंटीबॉडी। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए हम एंटीबॉडी में, अगर मान लीजिए अगर हम एंटीबॉडी में एक में बी बना दें और एक में ए बना दें तो भी इनके फंसने की चांसेस है, क्या पता इसमें ये फंस जाए और इसमें ये वाला पार्ट फंस जाए, इसीलिए इसमें कोई एंटीबॉडी नहीं होती। Blood Group ए में, ए बी में कोई भी एंटीबॉडी नहीं होती। फिर नेक्स्ट जानते हैं, अगर मान लीजिए ए है, बी है, ए बी भी है, और अगर इनके ऊपर जो ये ये जो है इस तरह के एंटीजन, ये अगर ना हो तो, एंटीजन ना हो तो क्या होगा, तो इसकी शेप कुछ इस प्रकार की होगी, यानी अब कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है तो शून्य है। शून्य अच्छा नहीं लगा, ए बी हमने जब सब जगह लिए हैं तो शून्य अच्छा ना लगने के कारण हमने अल्फाबेट ही लिया। अल्फाबेट क्या लिया, ओ। क्या अल्फाबेट लिया, ओ। अब ये ग्रुप कौन सा है, अब ये ग्रुप है ओ, और ओ ग्रुप के साथ कौन सी एंटीबॉडी होगी? ओ ग्रुप के साथ ए बी एंटीबॉडी होगी। वो मैं यहाँ बना देती हूँ, A B O blood group के साथ एंटीबॉडी होगी ए बी, कुछ इस तरह की। एक इस तरह का होगा, एक होगा इस तरह का हमारा। तो इसके साथ एंटीबॉडी कौन सी हुई? एंटीबॉडी हुई, एंटीबॉडी हुई ए बी। एंटीबॉडी कौन सी हुई? A B. इसीलिए जो ओ Blood Group के पर्सन होते हैं वो बीमारी में क्या होंगे? बीमार थोड़ा कम होंगे, क्योंकि उनमें एंटीबॉडी दोनों प्रकार की पाई जा रही है, ए बी पाई जा रही है और बी भी पाई जा रही है। जबकि जो एंटीबॉडी जो ग्रुप ए बी वाले हैं उनमें एंटीबॉडी नहीं पाई जाएंगी, लेकिन उनमें कौन सी वाली एंटीबॉडी पाई जाएंगी? जो डब्ल्यू बी सी में उपस्थित है। एक बार हम दोबारा से इसको रिवाइज करते हैं, I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो सबसे पहले हमने देखा कि ए को हम इस तरह से शो करेंगे और बी को इस तरह से। जब हमारा ब्लड टेस्ट होता है तो इसी प्रकार से हम शेप जो है डॉक्टर वो देखते हैं, या लैब जो लैब वाले होते हैं, लैब टेक्निक लैब होते हैं, लैब में जो वर्क करते हैं वो जो हमारे ब्लड के अंतर्गत देखते हैं वो इन्हीं शेपों को देखते हैं, उसी के आधार पर बताते हैं कि आपका Blood Group ए है या आपका Blood Group बी है या ए बी है या फिर ओ है। हमने देखा प्लाज्मा में एंटीबॉडी पाई जा रही थी, वो एंटीबॉडी थी ए और बी, स्मॉल ए और स्मॉल बी। हमेशा ध्यान रखना है कि हमें एंटीबॉडी को किससे शो करना है, small A and small B से। Then हमने देखा वाई तरह की शेप बनेगी एंटीबॉडी को शो करने के लिए। आपको ध्यान रखना है जब ए Blood Group बनेगा कुछ इस तरह की शेप होगी तो उसके साथ कौन सी एंटीबॉडी होगी, उसके विपरीत, ए के विपरीत एंटीबॉडी बी। Then अगर बी होगा तो उसके विपरीत कौन सी बनेगी, ए। इसके कारण हम पहले ही समझा चुके हैं कि ऐसा क्यों, ताकि ये जो एंटी एंटीबॉडी बनी हुई है, जो एंटीजन और ये एंटीबॉडी है, ये आपस में फंस ना जाए और जिससे ब्लड क्लॉटिंग ना हो जाए, इसी कारण ये विपरीत है। और जब ए बी रहेगा तो इसके साथ कोई भी एंटीबॉडी नहीं होगी, इसका कारण भी हम पहले ही बता चुके हैं। और जब Blood Group ओ होगा तो इसके साथ दोनों एंटीबॉडी होंगी, क्योंकि इसके ऊपर कुछ भी नहीं है तो इसके ऊपर कुछ भी ना फंसने का भय नहीं है, इसीलिए एंटीबॉडी दोनों होंगी। साथ में ये भी जाना कि ए बी वाले थोड़ा बीमार जल्दी हो सकते हैं, जबकि विपरीत इसके Blood Group ओ वाले बीमार थोड़ा कम होंगे, क्योंकि उनमें दोनों प्रकार की एंटीबॉडी पाई जा रही है। तो आज के लेसन में हमने Blood Group के बारे में समझा और इससे अगले वीडियो में हम और जानेंगे Blood Group के बारे में। I hope आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।